प्राइमिस्टर बोरिस जॉन्सन, डिस्टिंग्विज्ट डेलिगेट्स, मीडिया के हमारे साथ ही नमस्कार। सबसे पहले मैं प्रदान मंत्री बोरिस जॉन्सन और उनके डेलिगेशन का भारत में हारदिक स्वागत करता हूँ। प्रदान मंत्री की रूप में भले ही है, उनकी पहली भारती आत्रा है, लेकिन एक पुराने मित्र के रूप में ये भारत को बहुत अच्छे से जानते हैं, समझते हैं। पिछले कई वर्षों से भारत और यूके के सबंधों को मजबुत करने में प्रदान मंत्री जॉन्सन की बहुत महत्पपुन भूमी का रही है। इस समय जब भारत अपनी आजादी का अमरित महोत्सों मना रहा है, प्रदान मत्री बहुरी जॉन्सन का यहां आना अपने आप में एक एतिहासिक पल है। और कल तो पूरे भारत ने देखा है कि आपने अपनी भारत यात्रा का सुभारम सावर्मती आश्रम में महत्मा गांदी को स्रद्धा सुमन अर्पित करके किया। फ्रेंड, पिछले साल हमने दोनों देशों के बीच कॉम्प्रिहंसिव स्ट्रेडेजिक पार्टनर्शिप की स्थापना की थी। और इस दसक में अपने समंधों को दिशार देने के लिए हमने एक महत्वा कांख्षी रोड मैप 2030 भी लॉंच किया था। आज की हमारी बादचीत में हमने इस रोड मैप में हुई प्रगती को रिव्यू भी किया और आगा में समय के लिए कुछ लक्ष भी ताय किये। फ्री ट्रेड एग्रिमेंट की विशे पर दोनों देशों की टिम्स काम कर रही हैं। बादचीत में अच्छी प्रगती हो रही है और हमने इस साल के अंत तक FTA के समापन की दिशा में पूरा प्रयास करने का निर्णे लिया है। पिछले कुछ महनों में भारत ने UAE और ऑस्टेलिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रिमेंट का समापन किया है। उसी गती उसी कमिट्मेंट के साथ हम UK के साथ भी FTA पर आगे बढ़ना चाहेंगे। हमने रक्षा खेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमती व्यक्ति की है। रक्षा खेत्र में मैनुफेक्चेनिक, टेकनोलोजी, डिजाइन और डेव्लप्मेंट सभी खेत्रों में UK द्वारा आत्म निर्भर भारत के समर्थन का हम स्वागत करते हैं। Friends, भारत में चल रहे व्यापक रिभॉम्स, हमारे Infrastructure Modern National Plant और National Infrastructure Pipeline के बारे में भी हमने चर्चा की। हम UK की कंपनियों द्वारा भारत में बढ़ते निवेस का स्वागत करते हैं। और इसका एक उत्तम उधारण हमें कल गुजरात में हालोईल में देखने को मिला। UK में रहने वाले 1.6 मिलियन भारत की मुल्के लोग समाज और अर्थ विवस्ता के हर शेत्र में सकारात्मक योगदान कर रहे हैं। हमें उनकी उपलब्दियों पर गर्व है और इस जीवंत सेत्व को हम और मजबूत करना चाहते हैं। इस दिशा में प्रधानमत्री जॉन्सन ने नीजी रूप से बहुत योगदान किया है। इसके लिए मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। Friends, हमने Glasgow में आयोजीत COP26 में लिए गये संकलपों को पूर्ण करने लिए अपनी प्रतिबद्दता जताई। आज हमने अपने Climate और Energy Partnership को और अधिक गहन करने का निर्णे लिया। हम UK को भारत के National Hydrogen Mission में सामिल होने के लिए आमंत्रित करते हैं। और हमारे बीच Strategic Tech Dialog की स्थापना का मैं रदे से स्वागत करता हूँ। Friends, आज हमारे बीच Global Innovation Partnership के Implementation, Arrangements का समापन एक बहुत महत्पुन पहल साबित होगी। यह अन्य देशों के साथ हमारी विकास साजयदारी को और मजबूती प्रदान करेगा। इसके तहट तीसरे देशों में Made in India Innovations के ट्रांसफर और स्केलिंग अपके लिए भारत और UK के 100 million dollar तक को finance करेंगे। इनसे sustainable development goals की प्राप्ति में और climate change से निपटने के प्रयासों में भी बदत मिलेगी। यह हमारे start-ups और MSME sector के नए markets तलाखने और अपने innovations को global करने में बहुत उप्योगी सिद्ध होगा। Friends, हमने खेत्रिय और वेश्विक्स तरपर हो रहे अनेक developments पर भी चर्चा की है। एक free, open, inclusive and rule-based order पर आधारित इंडो-pacific खेत्र बनाये रखने पर हमने जोर दिया। इंडो-pacific ocean initiative से जुड़ने के UK के निरने का भारत स्वागत करता है। हमने युकरेन में तुरंत युद्ध विराम और समस्या के समाधान के लिए डायलोग और डिप्लोमसी पर बल दिया। हमने सभी देशों की खेत्री अखनता और संप्रभूता के सम्मान का महत्वभी दोहराया। हमने एक peaceful, stable और secure अफगानिस्तान और एक inclusive और representative government के लिए अपना समर्थन दोहराया। यह आवशक है कि अफगान भूमी का प्रयोग अन्य देशों में आतंगवाद फैनाने के लिए नहीं होना चाहिए। एक्सलेंसी, आपने हमेशा भारत और UK के समंदों को मजबूत करने के लिए विशेश प्रयास किया है। इसके लिए हम आपका अभिनंदन करते हैं। एक बार फिर आपका और आपके प्रतिनिजी बंडल का भारत में हारदिक स्वागत है। बहुत भन्यवाद। झाल झाल